Dear student, chapter number 1 human geography nature and scope, मानव भूगोल की प्रकृति और क्षेत्र। First question, geography as a field of dash study, integrative, empirical, practical, all of these. अब इंटीग्रेटिव क्या होता है? इंटीग्रेटिव होता है जिसमें सारे सब्जेक्ट का अध्ययन किया जाता है, तो geography में तो किया जाता है। एम्पिरिकल होता है अनुभव से, जैसे आप पहाड़ में गए, वहाँ अनुभव आपने एक किताब में लिखे, वो geography का अध्ययन है। तीसरा प्रैक्टिकल, प्रयोग से, तो हम चौथे ऑप्शन पे आएंगे, सभी तरह का अध्ययन geography में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, geography studies every phenomena which varies time, second space, third A and B यानी 1 और 2 बोथ, और फोर्थ नन ऑफ दीज। तो इसका आंसर थर्ड होगा, क्योंकि स्पेस और टाइम के अंदर जो भी फिनोमिना होता है उसका भूगोल में अध्ययन किया जाता है, जैसे कि चित्र में आप देखें समझें। Next question, the earth has dash major component, 1, 2, second, 3, third, fourth, fourth 1। जैसे कि आपको पता है पृथ्वी पर दो प्रमुख घटक पाए जाते हैं, तो आंसर है 1, 2। इसमें लिखा है भौतिक पर्यावरण और मानव। चित्र के माध्यम से ध्यान से पढ़ें। Next question, which among the following is not a components of earth? Environment, flora and fauna, human beings, fourth space. जैसे कि आपको पता है स्पेस नहीं जुड़ा हुआ है किससे? कंपोनेंट से। कौन से कंपोनेंट? अर्थ के कंपोनेंट से। इन्वायरमेंट में हम रहते हैं, फ्लोरा फोना भी हम जानते हैं, जीव जंतु, वनस्पति, ह्यूमन बीइंग तो है, बट स्पेस नहीं है, तो आंसर है fourth space. Next question, the dualism of geography refer it as a discipline which should be. कौन सा ये डिसिप्लिन होना चाहिए द्वैतवाद की अवधारणा के अनुसार? लॉ मेकिंग होना चाहिए या थ्योरी एंड डिस्क्रिप्टिव होना चाहिए? सेकंड है सब्जेक्टिव शुड बी ऑर्गेनाइज्ड और नॉट। तीसरा है रीजनल और सिस्टमेटिकल स्टडी। फोर्थ है ऑल ऑफ दीज, यानी भूगोल का विषय वस्तु कैसी होनी चाहिए, क्या ये सैद्धांतिक होना चाहिए, क्या इसमें, अ, प्रादेशिक होना चाहिए। तो सारी के सारी जो कॉन्सेप्ट हैं ये देखने को मिलते हैं, जैसे कि चित्र में भी आपको देख रहे हैं। तो फोर्थ आंसर है ऑल ऑफ दीज।
Next question, which of the following expression or term is not metaphor of geography? Neck of river, snout of glacier, eye of storm, railway is artery and circulation. German भूगोलवेताओं ने हमारी पृथ्वी का वर्णन मानव के शरीर के रूप में किया था, जिसमें लिखा था नेक ऑफ रिवर, रिवर की गर्दन। ये तो मुझे देखने को कहीं नहीं मिला, माउथ ऑफ रिवर होता है। अगला है स्नाउट ऑफ ग्लेशियर, आगे है आई ऑफ तूफान की आंख, जैसे बीच में लो प्रेशर जो होता है तूफान में। तो ऑप्शन नंबर 1 ये लिखा है नदी का मुख होता है, ना कि स्नो नेक होता है, गर्दन होती है। तो इन चीज़ों को याद कर लें आप किताब में से, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, ये एक अवधारणा लिखी है, हमने देखना है किसने कही है। Who gives the following statement? Conceptions resulting from the more synthetic knowledge of physical law governing our earth and the relation between living beings which inhabited it. धरती पर जो रह रहे हैं, उन जो लोग हैं, वो जो लोग हैं उसका सिंथेटिक संश्लेषणात्मक जो अध्ययन करते हैं और फिजिकल लॉ जैसे ग्रेविटी का है और भी घर्षण का लॉ है जिससे आग उत्पन्न होती है, ये सारी की सारी बातें किसने कही थी? मुझे कह, मुझे तो लगता है पॉल डी ला ब्लास ने कही थी। ये देखो, ये परिभाषाएं दी हैं किताब में तीन लोगों की, उनको अच्छे से आप याद कर लें तो इसमें भी ऑब्जेक्टिव टाइप बनने की, क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। तो क्वेश्चन सेकंड ऑप्शन है right option. Next question, what is environmental determinism? First है interaction between developed human society and weak, weak force of nature. Second है interaction of primitive society with the environment due to low technology level. Third है people rule over the nature. Fourth है ऑल ऑफ these. तो इसमें पर्यावरण निश्चयवाद की बात की है। पर्यावरण निश्चयवाद में सिर्फ एक ही बात कही गई है कि जो आदमी है, मनुष्य है, प्रकृति का गुलाम है। तो इसमें सेकंड ऑप्शन आएगा इंटरेक्शन ऑफ प्रिमिटिव सोसाइटी, प्राचीन समाजों का इंटरेक्शन किसके साथ, इन्वायरमेंट के साथ, ड्यू टू लो टेक्नोलॉजी, उनके पास प्रौद्योगिकी का कम स्तर था। तो second option is a right option. प्राकृतिक निश्चयवाद, नित्यवाद इसी से जुड़ा हुआ है, क्यों प्रकृति हमारी माता है, इस तरह की अवधारणा इसमें कही गई थी।
Next question, the nature provides opportunity and human beings make use of it and create possibilities, but does this concept known as determinism, new determinism, naturalization of human और फोर्थ है पॉसिबिलिज्म। इसमें कहा क्या गया है कि पर्यावरण हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटी देता है, हमें मौके देता है और इन पॉसिबिलिटियों को हम संभव कर लेते हैं, जैसे पहाड़ों पे घर बनाना, ठंडे इलाकों में घर बनाना या गर्म मरुस्थलों में भी जीवन यापन करना। आज मानव ने सब कुछ संभव कर लिया है क्योंकि उसने पर्यावरण की जो ऑब्स्टिकल्स थी, बाधाएँ थी, उनको ख़त्म कर लिया है। तो ऑप्शन होगा फोर्थ, इसको पॉसिबिलिज्म कहेंगे। तो पॉसिबिलिज्म में Nature को चेंज करना आदमी ने सीख लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। But is the other meaning of new determinism? नव निश्चयवाद का दूसरा नाम क्या है? Stop and go determinism, environmental determinism, third है पॉसिबिलिज्म, फोर्थ है ह्यूमनाइजेशन ऑफ Nature. तो आप जान गए होंगे कि रुको और जाओ डिटर्मिनिज्म भी इसका दूसरा नाम है। इसमें बताया गया था कि प्रकृति को उसी हद तक परिवर्तित करो जब तक वो अलाउ करती है। तो स्टॉप मतलब रुको, अभी प्रकृति अलाउ नहीं कर रही है, क्योंकि बहुत सारे नुकसान हो गए थे पॉसिबिलिज्म से, संभववाद से। तो प्रकृति ने रोकने के लिए इसको कहा गया था इस कॉन्सेप्ट में, stop and go determinism. Next question, who introduce the concept मध्य मार्ग कॉल्ड न्यू डिटर्मिनिज्म? नव निश्चयवाद की या मध्य मार्ग की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? रेटजल ने, ग्रिफिथ टेलर ने, एल एन सी सैंपल ने, एंड्रयू लेविस्टन, जे लेविस्टन ने कहा। तो आप इससे भली भांति परिचित हैं। ग्रिफिथ टेलर ने कहा था। ग्रिफिथ टेलर ने कहा था प्रकृति जब तक आपको अलाउ करती है, आज्ञा देती है, उसमें परिवर्तन करो, ऐसे नहीं कि सब कुछ संभव करने की कोशिश करने लग जाओ, आप सारी पृथ्वी को चेंज कर दो तो लैंडस्लाइड, भूकंप जैसी आपदाएँ आएँगी। Next question, which of the following consequences of possibilism? संभववाद की अवधारणा से क्या उत्पन्न हुआ, क्या परिणाम हुए हैं? Number 1, green house effect, ozone layer depletion, degradation of land, all of these. बिल्कुल आप सही समझे, सभी हुए हैं, ऑल ऑफ these. क्योंकि जब आदमी ने संभव करना हर चीज़ को शुरू कर दिया तो उसने कहीं ग्रीन हाउस इफेक्ट भी पैदा कर दिया, ओजोन लेयर डिप्लीशन भी पैदा हो गया, लैंड का डिग्रेडेशन करना शुरू कर दिया, बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें बनानी शुरू कर दी, कोयला जलाया तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ गई, ओजोन लेयर का भी डिप्लीशन किया।
Next question, which of the following is an approach of human geography? मानव भूगोल का निम्न में से कौन सा उपागम है? एरियल डिफरेंशिएशन, क्षेत्रीय विभेदन, क्वांटिटेटिव मात्रात्मक, एप्लीकेशन ऑफ यूनिवर्सल थ्योरी, ब्रह्मांड सिद्धांतों का प्रतिपादन। फोर्थ है नन ऑफ दीस। आप इसमें परेशान ना हो, किताब के लास्ट में एक पैराग्राफ दिया है जिसमें क्षेत्रीय विभेदन अप्रोचेस में रखा गया है। जो मिडल लाइन है, अभी एक चित्र आपके सामने आएगा, मिडल लाइन में अप्रोचेस बताई गई हैं, उपागम बताया गया है, ध्यान से देखें। Next question, spatial organisation refer to which period? स्थानिक ऑर्गेनाइजेशन किस समय अवधि से संबंधित है? लेटर कॉलोनियल पीरियड, सेकंड है लेट 1950s to late 1960, third है 1950s, फोर्थ है 1917। तो स्पेशल पैटर्न जो है किससे, स्थानिक जो है किससे जुड़ा हुआ है? तो चित्र में जैसे लिखा है 1950 से 1960 के बीच में जुड़ा है। Next question, which of the following is new approach of human geography? मानव भूगोल की नई अवधारणाओं में से इनमें से कौन सी नई है? Humanistic school, radical school, behaviour school और ऑल ऑफ दीज. तो ह्यूमनिस्टिक होता है मानव से संबंधित, रेडिकल्स तो आप जानते हैं मार्क्सिस्ट की थ्योरी से संबंधित, बिहेवियरल व्यवहार से संबंधित, यानी समाज में अब भूगोल का अध्ययन मानव के रूप में, उसके व्यवहार के रूप में या अमूल वाद के रूप में आना शुरू हो गया है। यानी समाज में क्या हो रहा है, भूगोल ने अपनी विषय वस्तु इससे जोड़ ली है। तो फोर्थ है ऑल ऑफ दीज, सारा का सारा आपको एक पैराग्राफ में बताया गया है। एनसीईआरटी का चित्र है, इसको ध्यान से देखें, समझें। मानव भूगोल ने अब इसका अध्ययन करना शुरू किया है। Next question, behaviour school of thought emphasis on perception of space by social category based on ethnic, religious, religion, race, all of these. यानी व्यवहारवादी भूगोल ने कौन सी चीज़ों पर ज़्यादा फोकस किया है, ध्यान दिया है? तो सभी पे ध्यान दिया है, क्योंकि यहाँ धर्म, जाति और प्रजाति के रूप में अध्ययन करते हैं। तो जैसे इस चित्र में दिया है, ध्यान से देखें, option number four all of these. इन चित्रों को एनसीईआरटी से लिया गया है और उसको अध्ययन करना बहुत ज़रूरी है।
Next question, which school of thought was based on Marxian theory? Welfare, behaviour, radical, none of these. You are right, radical. Radical school of thought Marxian theory से जुड़ा हुआ है, जिसमें सामाजिक बंधन, निर्धनता, असमानताएं, ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट लिए गए हैं। तो आप चित्र के माध्यम से देखें, इसको आप अच्छे से ग्रैस्प करें। इस किताब में, इन चित्रों में बहुत ज़्यादा ज्ञान है, इन्हीं में पेपर आएगा। Next question, the approach of later colonial period, यानी कॉलोनियल उपनिवेशवाद को कहते हैं। उपनिवेश के बाद कौन सी अप्रोच मानव भूगोल में आई थी? ये है regional analysis, exploration, description, areal differentiation, spatial organisation. तो कौन सी आई थी? ध्यान से देखें, ये अप्रोचेस हैं और ये पीरियड हैं। तो प्रादेशिक उपागम आया था नंबर 1, रीजनल डिफरेंशिएशन विश्लेषण। The study of urban studies and planning is done in which field of human geography? शहरों के बारे में अध्ययन कौन सी ब्रांच geography की में किया जाता है? सबसे पहले पॉपुलेशन geography, इसमें तो डेमोग्राफी का अध्ययन किया जाता है। पॉलिटिकल geography, इसमें राजनीति का अध्ययन किया जाता है। सोशल geography, उसमें समाजशास्त्र का अध्ययन किया जाता है। हाँ, ठीक बोल रहे हैं, अर्बन geography, इसमें शहर के बारे में अध्ययन किया जाता है। तो इसमें कौन सी geography में कैसा अध्ययन किया जाता है, ये चित्र के माध्यम से देखें। उसमें सबसे पहले मानव भूगोल के क्षेत्र, उप क्षेत्र बताए गए हैं। चलो बेटा, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which among the following is not sub of economic geography? आर्थिक भूगोल का ये क्षेत्र नहीं है। कौन सा? Geography of resource, geography of industry, geography of social wellbeing, geography और मार्केटिंग। आप बिल्कुल अच्छे से समझ गए होंगे, सोशल वेलबींग इससे जुड़ा हुआ नहीं है, क्योंकि हम इकोनॉमिक्स में तो रिसोर्स, इंडस्ट्री और मार्केट का अध्ययन तो करते ही हैं। तो ये मानव भूगोल का कौन सा हिस्सा था? ये आर्थिक भूगोल, मानव भूगोल का आर्थिक भूगोल का हिस्सा था। इसमें हम सोशल वेलबींग का अध्ययन तो करते हैं, बट इतनी डेप्थ में नहीं करते। इसके लिए सामाजिक कल्याण भूगोल बनाया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which sub field of geography is called demography? Demography जननांकीय किससे जुड़ा हुआ है? सेटलमेंट geography से, अर्बन geography से, पॉपुलेशन geography से, नन ऑफ these. तो बेटा डेमोग्राफी की स्टडी केवल केवल पॉपुलेशन geography में की जाती है। ये स्टडी की बहुत अच्छी ब्रांच है geography में, इसमें भी आप जा सकते हैं।
तो इसमें देखो आप जनसंख्या भूगोल कहते हैं और इसमें डेमोग्राफी का अध्ययन किया जाता है। Next question, which is called mother of all branches of knowledge? किस सब्जेक्ट को कहा जाता है मदर ऑफ ऑल? आप बिल्कुल अच्छे से समझ गए होंगे। geography को कहा जाता है mother of all sciences. Political science को नहीं कहा जाता, एंथ्रोपोलॉजी को नहीं कहा जाता और सोशोलॉजी को नहीं कहा जाता। सभी विज्ञानों की जननी भूगोल को कहा जाता है। आपको प्राउड होना चाहिए कि आप एक बहुत अच्छे सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं। धन्यवाद। प्रिय विद्यार्थियों, इसके साथ आपको कुछ संदेश देना चाहता हूँ। संदेश ये है कि आप एनसीईआरटी पुस्तक को बहुत बारीकी से पढ़ें। उसमें जो चित्र दिए गए हैं इस ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट में, उसको आप वीडियो को पॉज करें, उसको सारा पढ़ें, अध्ययन करें। कुछ समझ नहीं आता तो कमेंट करके मुझे बताएं।